नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमेशा की तरह General Knowledge के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है दोस्तों कि हमारे चैनल पर केवल डिफेंस की तैयारी कराई जाती है। डिफेंस की जो जॉब की वैकेंसीज निकलती हैं उनकी अपडेट और उनके रिटन एग्जाम्स के लिए जो आपके लिए General Knowledge के क्वेश्चंस होते हैं वो हम एकदम अच्छे और सिलेक्टिव क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आते हैं। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप किसी भी डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF, ITBP, SSB and BSF. ये दोस्तों जो भी फोर्सेस हैं इनमें जो रिटन एग्जाम के लिए General Knowledge आती है वो बिल्कुल सेम ही आती है, थोड़ा बहुत ही अंतर होता है। इसीलिए दोस्तों अगर आप इनमें से किसी भी फोर्सेस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए हमारे चैनल बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण चैनल है, आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों रात के लिए आठ बजे आपको डेली हमारे चैनल पर एक General Knowledge की वीडियोज मिलती है जिसमें हम डिफेंस से संबंधित क्वेश्चंस आपको लेकर आते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, प्रथम स्वाधीनता संग्राम की स्थापना कब हुई? ऑप्शन है आपके अठारह सौ उनसठ में, अठारह सौ अट्ठावन में, अठारह सौ छप्पन में या फिर अठारह सौ सत्तावन में। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है आपका ऑप्शन डी अठारह सौ सत्तावन में। जी हाँ दोस्तों, प्रथम स्वाधीनता संग्राम की जो स्थापना हुई थी वो अठारह सौ सत्तावन में स्टार्ट हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के आंदोलन के मध्य भारत में क्रांति का नेतृत्व किसने किया? ऑप्शंस हैं नाना साहेब ने, मंगल पांडे ने, महारानी लक्ष्मीबाई ने या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी महारानी लक्ष्मीबाई ने। जी हाँ दोस्तों, जो अठारह सौ सत्तावन की प्रथम स्वाधीनता संग्राम की जो क्रांति थी उसका जो नेतृत्व किया था भारत में वो किया था महारानी लक्ष्मीबाई ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, नाना साहेब ने किस शहर पे अधिकार करके अपने आप को वहां का पेशवा घोषित किया था? ठीक है, नाना साहेब ने किस शहर पे अधिकार करके अपने आप को पेशवा घोषित किया? ठीक है, ऑप्शन है आपके कानपुर, बाराबंकी, लखनऊ या फिर उन्नाव। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है आपका option A Kanpur.
क्वेश्चन नंबर फोर है, बैरकपुर छावनी में किस सैनिक ने चर्बीयुक्त कारतूस के प्रयोग से इनकार किया? बैरकपुर छावनी में किस सैनिक ने चर्बीयुक्त कारतूस के प्रयोग करने से इनकार कर दिया था? ऑप्शन से आपके सामने आ चुके हैं दोस्तों, अशफाक उल्ला खां, राम प्रसाद बिस्मिल, मंगल पांडे और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अगर आपको हिस्ट्री की थोड़ी सी भी नॉलेज है तो इस क्वेश्चन का आपको आंसर पता होना चाहिए। अगर आपको आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जल्दी से जल्दी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है option C Mangal Pandey. Question number five है, रानी लक्ष्मीबाई ने किस ब्रिटिश जनरल से युद्ध किया? रानी लक्ष्मीबाई ने किस ब्रिटिश जनरल से युद्ध किया था? ठीक है, ऑप्शंस हैं हीरोज से, ऑप्शन बी केनिंग से, ऑप्शन सी डलहौजी से एंड ऑप्शन डी इरविन से। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा ऑप्शन ए ह्यूरोज से। जी हाँ दोस्तों, रानी लक्ष्मीबाई ने जिस ब्रिटिश जनरल से युद्ध किया था उसका नाम ह्यूरोज था। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप ये जो वीडियो देख रहे हैं इसकी आप अगर पीडीएफ फाइल को फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses से जरूर जुड़ें, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप हमारे Telegram Channel से जुड़ जाते हैं तो आप डेली जीके की जो वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करता हूं उनकी पीडीएफ आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारतीय राष्ट्रीयता का पैगंबर किसे कहा जाता है? ऑप्शंस हैं Raja Rammohan Roy, option B Swami Vivekananda, option C Dayanand Saraswati and option D Narayan Guru. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है आपका ऑप्शन ए राजा राममोहन राय को। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीयता का जो पैगंबर कहा जाता है दोस्तों वो राजा राममोहन राय के लिए कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, महादेव गोविंद रानाडे ने किस समाज की स्थापना की थी? ऑप्शंस हैं ब्रह्म समाज की, ऑप्शन बी आर्य समाज की, ऑप्शन सी रामकृष्ण मिशन की एंड ऑप्शन डी प्रार्थना समाज की। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है ऑप्शन डी प्रार्थना समाज की। जी हाँ दोस्तों, महादेव गोविंद रानाडे ने प्रार्थना समाज की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए स्वामी विवेकानंद ने, ऑप्शन बी राजा राममोहन राय ने, ऑप्शन सी गोविंद रानाडे ने एंड ऑप्शन डी नारायण गुरु ने। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए स्वामी विवेकानंद ने। जी हाँ दोस्तों, राजा सॉरी रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? ऑप्शन है आपके option A 1917, option B 1915, option C 1916 and इनमें से कोई नहीं। तो 1917, 1915 या फिर 1916 बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? ठीक है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय को दोस्तों शॉर्ट में हम बीएचयू भी बोलते हैं, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर टेन है, भारत के राष्ट्रीय आंदोलन का प्रमुख कारण क्या था? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए बंगभंग, option B Rowlatt Act, option C A और बी दोनों, एंड ऑप्शन डी है आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर होगा ऑप्शन सी ए और बी दोनों। ठीक है, रॉलेट एक्ट और बंगभंग जो एक्ट था, इन दोनों के कारण दोस्तों भारत के राष्ट्रीय आंदोलन का प्रमुख कारण बना था ये दोनों। ठीक है, तो ये थे दोस्तों दस क्वेश्चंस। क्वेश्चन कैसे लगे आपको कमेंट करके जरूर बता देना, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। और एक बात आपको और बता देना चाहता हूँ दोस्तों मैं, ये वीडियो जो है केवल डिफेंस के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। जैसे कि आर्मी, एयरफोर्स, नेवी और बाकी जो एसएससी जीडी के अंतर्गत जो भी फोर्सेस आती हैं, इनमें दोस्तों किसी भी डिफेंस की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो में आपके लिए जो एक वीडियो का एक एक प्रश्न है वो महत्वपूर्ण है। आपके लिए वीडियो दोस्तों एंड तक जरूर देखना चाहिए। ठीक है, और ऐसी ही वीडियोस प्राप्त करने के लिए डेली और इनकी पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए फ्री में हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को आपको सब्सक्राइब जरूर करना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो हमारे YouTube Channel का दोस्तों लिंक है, आप यहाँ पे अगर आप इसको सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो ShivaOnlineClasses करके आप अपने YouTube के एप्लीकेशन में सर्च करेंगे तो सबसे नंबर वन पर दोस्तों हमारे चैनल आपको दिखाई देगा। इसको सब्सक्राइब करने के लिए आपको दो, दो बेनिफिट्स होंगे। नंबर वन दोस्तों, आपके लिए जो भी इंडिया में गवर्नमेंट जॉब निकलेगी डिफेंस की, उसकी आपको अपडेट मिलती रहेगी, एकदम करेक्ट अपडेट मिलेगी। आपको कहीं पर भी भटकने की ज़रूरत नहीं है। आप कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं उस जॉब से रिलेटेड तो आप पूछ सकते हैं। और दूसरा फायदा आपको ये होगा कि उनकी दोस्तों रिटन एग्जाम होगा, उसके लिए आपको General Knowledge के सेलेक्टिव क्वेश्चंस मिलते रहेंगे। तो थैंक यू दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए, thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।